तो देखो वो लोग फाइनली बॉलीवुड इंडस्ट्री की तरफ से Singham again मूवी का ट्रेलर आउट हो गया है। आप लोगों के लिए मैं बता दूं कि बॉलीवुड सिनेमा में गिने चुने यूनिवर्स हैं जिसमें रोहित शेट्टी का यूनिवर्स सबसे ज्यादा टॉप नॉच माना जाता है। तो इसी यूनिवर्स की वजह से सिंघम जैसी फ्रेंचाइजी ऑलमोस्ट हिट रही है। सभी पार्ट में इतना एक्शन रहा और इसकी स्टोरी बढ़िया थी, लोगों ने बहुत ज्यादा प्यार दिया इस यूनिवर्स को। उसी को लेकर मेकर्स ने सोचा कि क्यों ना इस यूनिवर्स को एक्सपेंड कर दिया जाए। इसी चीज को देखकर मेकर्स ने फाइनली Singham again का ट्रेलर आउट कर दिया है, जिसको लेकर आज मैं बात करूंगा। आप लोगों के लिए मैं बता दूं कि ट्रेलर लगभग पांच मिनट का है। भाई रोहित शेट्टी ने कौन सा नशा कर लिया मैन, मुझको ऐसा लगता है कि बॉलीवुड सिनेमा का सबसे बड़ा ट्रेलर है ये। देखो इस मूवी का ट्रेलर देखकर इतना पता चल गया कि इस मूवी की कहानी नॉर्मल हो सकती है या नहीं, वो मुझको मूवी देखने के बाद पता चलेगा। जैसा कि मुझको पता चला है कि सिंघम जो कि हॉनेस्ट ऑफिसर है, उसका कोई पुराना दुश्मन है जो कि उससे बदला लेना चाहता है। वो उसकी वाइफ को किडनैप कर लेता है। तो क्या सिंघम बचाने जाएगा अपनी वाइफ को, जिसको जानने के लिए आपको ऑब्वियसली इस मूवी को देखना होगा। मूवी रिलीज होगी दिवाली के मौके पर। आई सरप्राइज की ट्रेलर की शुरुआत इतनी बढ़िया करी है मेकर्स ने भाई, मंत्रों के साथ इस मूवी के ट्रेलर की शुरुआत करी जो भाई लिटरली गूज़बम्प का काम कर रही है। सबसे बड़ी बात कि सभी कैरेक्टर को एक तरीके से राम, सीता, लक्ष्मण और हनुमान जी के साथ कंपैरिजन करा है। मतलब इन लोगों का उस तरीके का कॉन्टेक्ट है, एक लोगों को कोई विपत्ति आती है तो दूसरा तैयार रहेगा। भाई ये बढ़िया चीज करी है रोहित शेट्टी ने, जिससे ऑडियंस का कनेक्शन भाई बेहतरीन रहेगा मूवी को लेकर। जब से मेकर्स ने इस मूवी के ट्रेलर की अनाउंसमेंट करी थी तो मुझको ऐसा लग रहा था कि शायद चुलबुल पांडे की थोड़ी बहुत झलक देखने को मिल जाए, क्योंकि बताया जा रहा था कि इस मूवी में शायद कैमियो रोल हो सकता है हमारे सलमान खान की। तो मुझको भी ऐसा लगा कि ट्रेलर में मेकर्स थोड़ी बहुत झलक जरूर दिखा दे जिससे हाइप क्रिएट हो जाए मूवी को लेकर। बट मेकर्स ने ऐसा कुछ भी नहीं दिखाया। एटलीस्ट चुलबुल पांडे की थोड़ी बहुत झलक दिखा दे तो बढ़िया रहता। उसके साथ ट्रेलर की स्टार्टिंग में हमको अजय देवगन और करीना कपूर दिखाई गई है जो कि इस मूवी के मेन पार्ट है। जैसे जैसे ट्रेलर आगे बढ़ता चला जाता है वैसे वैसे हमको दीपिका पादुकोण की एंट्री दिखाई गई है और भाई वो एंट्री मुझको बहुत बढ़िया लगी। नाइस यार। Lady Singham, maybe Rohit Shetty lady Singham को लेकर कोई मूवी बना सकते हैं भाई, कुछ कह नहीं सकता मैं। फिर बाद में भाई और एक्टर्स की एंट्री होती है जिसमें टाइगर श्रॉफ की एक्टिंग करी है मेकर्स ने। कुछ ज्यादा ही अनएक्सेप्टेड वाली एंट्री नहीं कर दी टाइगर श्रॉफ की मेकर्स ने, जिसमें सिम्बा की एंट्री है और लास्ट में सूर्यवंशी की भी एंट्री कराई है मेकर्स ने। काफी सारे कैमियो रोल हमको देखने को मिल जाएंगे, शायद इसी चीज को देखकर यह मूवी सुपरहिट हो जाए। बाकी कुछ लोग मूवी देखने के बाद पता चलेगा कि मेकर्स ने क्या दिखाया है, कहीं बोर तो नहीं कर दिया मूवी में, वो हमको मूवी देखने के बाद पता चलेगा। कॉन्सेप्ट बढ़िया लगा मुझको, मेकर्स ने कुछ यूनिक बनाने की कोशिश करी है। उसी के साथ मैं इस मूवी को देखने जरूर जाऊंगा। आपको कैसा लगा ट्रेलर मुझको कमेंट में जरूर बताना और मिलते हैं ऐसी ही रिव्यू वाली वीडियो के साथ। राम राम भाइयों जी, बाय।